Hello guys, I am Ricky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. As you know, today is Sunday and in the segment of Sunday I have come with a good story for you. तो आज भी एक बेहतरीन और छोटी सी संदेशप्रद कहानी लेकर आपके सामने उपस्थित हुए हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हर संडे हम आपके लिए एक कहानी लेकर आते हैं। तो चलिए आज की जो कहानी है इसका आगाज करते हैं और क्लियर है, मैसेज साफ है कहानी का। चलिए तो स्टार्ट करते हैं कहानी को। एक लड़का है जो एक बहुत ही थोड़ा गरीब फैमिली से बिलोंग करता है, थोड़ा गरीब है। वह एक सेठ के यहाँ जाता है और उसके यहाँ काम माँगता है। सेठ को लगता है कि कोई गरीब घर का लड़का है तो कोई काम इसको दे देते हैं और कुछ पैसा इसको दे दिया करेंगे, उसमें इसका गुजारा भी हो जाएगा और ये अपना काम भी करेगा। जैसा कि अमूमन ऐसा होता है जीवन में, जो सेठ वगैरह होते हैं वो किसी न किसी को काम काम वगैरह देते हैं, तो ऐसा ही वह लड़का भी मांगने गया। तो उसको लगा कि चलो उसको एक झाड़ू दे दिया और सफाई का काम दे दिया। तो वह जो गरीब लड़का था वह सफाई करने लगा, रोज नित्य दिन झाड़ू मारता था और जो सेठ जी का और जो सेवा वगैरह थोड़ा मोड़ा काम होता था झाड़ू उड़ू का और सफा साफ सफाई का, वो सारा काम वो करता था। सेठ भी प्रसन्न होते थे, उसका झाड़ू जो वो लगाता था बहुत तन्मय होकर के बहुत मन से लगाता था। सेठ भी उससे बहुत खुश था। लेकिन सेठ के मन में था कि कुछ दिन ऐसा कर रहा है, हो सकता है बाद में फिर ये चाल दिखाएगा अपना, मतलब जो और बाकी जैसा उसके साथ और भी कोई नौकर वगैरह जिसको रखा होगा उसके साथ कुछ वैसा व्यवहार किया होगा, तो वैसा उसके मन में था कि हो सकता है भविष्य में ये कुछ गलत भी करे, अभी तो अच्छा कर रहा है। लेकिन एक महीना दो महीना बीत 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 गया, उसमें कोई परिवर्तन नहीं, वह अपना काम को अपनी जिम्मेवारी के साथ निभाता था। एक दिन क्या हुआ, सेठ जी ने देखा कि वह एकांत में बैठकर पढ़ता भी है। यह चीज़ सेठ जी को लगा अगर यह पढ़ता है इसका मतलब पढ़ा लिखा है। वह धीरे धीरे उसके पास गया और उससे जानना चाहा कि ये क्या पढ़ता लिखता है। तो बाद में मालूम हुआ कि लड़का बहुत एजुकेटेड है, पढ़ा लिखा है। सेठ जी ने उसको जो है चिट्ठियां लिखने के काम पर लगा दिया। बोला कि देखो तुम पढ़ा लिखा है, बढ़िया से अच्छा जानता है, हैंडराइटिंग अच्छी है तुम्हारी, सब कुछ अच्छा है, सब कुछ देखा सेठ जी ने। उसको लगा कि लड़का बढ़िया है और एजुकेटेड है, उसको उसने लगा दिया चिट्ठियाँ लिखने के लिए। अब जो मोहल्ले गली मोहल्ले में किसी को कुछ काम होता था तो वो उसके पास आते थे और चिट्ठियाँ वगैरह लिखवाते थे। सेठ जी को भी जो कागज़ का काम होता था तो वह उसको बैठा करके अपने से बोलते थे, भाव का जो है एक तरह से उसके पास ये करते थे और वह उस भाव को कलम से लिपिबद्ध करता था और यह काम जो है चलने लगा। कुछ दिन चला, सेठ जी को धीरे धीरे उस लड़के पर विश्वास बढ़ता गया, फैत बढ़ते गया। उसकी भाषा शैली और उसकी जो कभी कभी शब्दों की जो गंभीरता होती थी, जो सेंटेंस उसका जो कभी कभी भाव हृदय से निकलता था, उससे ये बात कहीं ना कहीं उसके गंभीर ज्ञान की झलक वह दिखती थी। कहीं ना कहीं से लगता था कि लड़का जो है कुछ ज़्यादा शिक्षित है और पढ़ा लिखा है, क्योंकि कभी कभी उसकी जो भावनाएं होती थी, उसकी जो शब्द होते थे या कह सकते हैं कि उसकी जो भाषा शैली होती थी वह बहुत अच्छे लोगों की तरह होती थी। तो सेठ जी को लगता था कि लड़का बहुत बेहतरीन है, अच्छा है। धीरे धीरे उस पर विश्वास बढ़ता गया और जो सेठ जी के यहाँ और भी लोग काम करते थे उन लोगों के बनिस्बत इस लड़के का जो है ज़्यादा अच्छा से अच्छा बेहतर भविष्य होता चला गया। सेठ जी को लगा लड़का विश्वसनीय भी है, पढ़ा लिखा भी है, अच्छा व्यवहार भी है, इसको हम मुनीम बना देते हैं। सेठ जी ने उस लड़के को मुनीम बना दिया। अब वह मुनीम हो गया। मुनीम तो एक ऐसा पद हुआ जो कि सब जगह जा जा करके पता करना कि सेठ जी ने किसको कितना पैसा वगैरह दिया गया है, उसका हिसाब करना और उसका जो कैलकुलेशन वगैरह है, कहाँ से कितना निकल रहा है। मुनीम का जो काम होता है, जो अमूमन आप समझते हैं कि मुनीम का जो काम होता है, तो वह उसका दायित्व हो गया। धीरे धीरे वह बहुत बाकी लोगों की अपेक्षा वो बहुत ज़्यादा ऊपर चला गया। तो बाकी जो लोग होते हैं उसमें कोई कोई ऐसे लोग होते हैं जो सामने वाले को अगर बढ़ते देखते हैं तो उससे कुछ प्रेरणा ग्रहण करते हैं, कुछ इंस्पायरेशन लेते हैं उससे, और उसके बाद वह भी चाहता है कि हम भी वैसा बन सकें, वैसा बढ़ सकें। लेकिन कुछ लोग जो होते हैं वो बहुत गंदे होते हैं। उसको लगता है कि यह इतना ऊपर जा रहा है, किस तरह से उसको नीचे खींचा जाए। तो कुछ लोग उससे जलते भी थे, और वो कोई दूसरा लोग नहीं था, उसके साथ में काम करने वाले सहकर्मी ही थे, जो सेठ जी के और भी जो कर्मी थे, जो काम करने वाले लोग थे। उन लोगों को लगा अब किस तरह से इसको नीचे गिराया जाए, जो समाज में बढ़ रहा है उसको कैसे पीछे किया जाए। इसलिए उसने क्या किया, उस लड़के उस लड़के की हर क्रियाकलाप पर नज़र रखना शुरू कर दिया कि आखिर ये कौन कौन सा कदम उठाता है और कौन सा इसका वीक पॉइंट होगा, कहाँ से इसको पीछे खींचा जाए। ऐसा आप समझें, इस तरह की भावनाएँ जो है उसके अंदर चलने लगी। और वह जो है उसके हर क्रियाकलाप पर उसकी जो, अब चूंकि वैसे एक लोग तो होते नहीं हैं, बहुत सारे, अब देखिए एक जैसी भावनाओं के लोग मिलते हैं तो मित्र बन जाते हैं, तो जो और भी जो लोग उनसे जलने वाले थे तो उस तरह और भी दो चार पांच लोग मिल गए और एक समूह हो गया। अब सब समूह इसके पीछे काम कर रहा है कि ऐसा कोई हरकत करे मुनीम कि इसको जो है मुनीम के पद से सीधा जो है लाला के घर से या जो जिसके यहाँ वो काम कर रहा है उसके घर से सीधा सेठ जी के घर से इसको निकलवा ही दें। सब इसलिए इस तरह से तुल गया। लेकिन वो बेचारा एक शांत व्यक्ति था और अपने जीवन की जो जिम्मेदारियां हैं, जो उत्तरदायित्व है, उसका निर्वहन वो बहुत ही बेहतरीन ढंग से करते जा रहा था। एक दिन क्या देखा, एक लो एक जो उसके पीछे पड़े हुए लोगों थे, उन्होंने एक चीज़ देखा कि यह लड़का जब काम पर जाता है मुनीम, तो एक बार एक संदूक है उसके कमरे में, वह उसको खोलता है, देखता है, फिर जाता है काम पे। फिर जब काम से आता है तो वह फिर संदूक खोलता है, फिर देखता है, फिर अपना जो काम होता है वो करता है। तो चूंकि जब आप किसी के पीछे कोई पड़ जाए तो उसके हर क्रियाकलाप पर लोग ध्यान देता है कि वो करता क्या है। तो जब इस तरह से देखना शुरू किया तो वो देखता है कि काम पे जाने से पहले संदूक खोला जाता है और काम करके जब वापस आता है तो फिर संदूक खोला जाता है। उन लोगों को लगा कुछ तो राज है इस संदूक में।
और अब चूँकि उसके आँगन में, उसके घर में संदूक है तो कोई दूसरा आदमी तो जाकर उसका संदूक खोल नहीं सकता है। एक बात, और चूँकि जब वैचारिक मतभेद चल रही है दोनों में तो अगर मान लीजिए हमारा आपसे वैचारिक मतभेद है एक तरह से हमारी बातें मेल नहीं खाती, हमारे आदर्श, हमारे जो सोच है मेल नहीं खाता है तो आप हमारे सामने कितना भी अच्छा आकर के बोल दें, भीतर से तो हम भी समझेंगे आपको और आप भी हमको समझबे कीजिएगा कि क्या अच्छा अच्छा वो। तो इसलिए वो सामने से भी नहीं फेस कर पा रहे थे और उसके कमरे में आकर के उस संदूक को खोल के देख भी नहीं पा रहे थे। तो वो करे तो करे क्या? उन्होंने जाके सेठ जी से कंप्लेन कर दी। सेठ जी, यह जो मुनीम है, ये बहुत ही अव्वल नंबर का, अव्वल दर्जे का ये घटिया इंसान है। बोला, कहा है, आज तक तो हमने उसके मतलब उसको कुछ भी गलत करते नहीं देखा, तुम कैसे इतना कॉन्फिडेंस से कह सकते हो गलत किया है? बोला, अगर आपको यकीन नहीं है तो आप हमारे साथ चलिए, आपको दिखाते हैं कि वो क्या करता है। वही बात थी कि उस काम जाने से पहले संदूक खोलता था और फिर आके खोलता था। बोला, संदूक में क्या है? मुनीम को, सेठ को समझ में नहीं आया क्या है। बोला, संदूक में माल है। वो बार बार जो है उसको खोल के देखता है, इसका मतलब कुछ ना कुछ वो जो है पैसा कहीं ना कहीं से धन संपत्ति कुछ ना कुछ उसमें वह जाता है और वहाँ से मार करके लाता है और संदूक में रखता है। मतलब कुछ ना कुछ पैसा का वह घपला जो है आपके साथ कर रहा है। सेठ को भी लगा आखिर बात तो सही है, संदूक में और हो क्या सकता है। सेठ भी पूरा गंभीरता से इस मुद्दे को ले लिया। बाकी लोगों ने उसकी चुगली भी कर दी। सेठ को लगा चलो एक दिन क्यों ना सीधा इसके सामने जाकर के पूछ लेते हैं संदूक में रखा क्या है बताओ। वैसा ही हुआ, वह लड़के कमरे में गया और एकाएक जो मुनीम बनाया था जिसको, उस लड़के को कहा कि संदूक में क्या है, क्या तुम हमको दिखा सकते हो संदूक में क्या है। लड़का उस संदूक को दिखाना नहीं चाह रहा था, वो चाहता था कि नहीं देखे, क्योंकि देखिए हर सबका हाले दिल अलग अलग होता है। अब हम क्या सोच करके क्या रखे हैं नहीं रखे हैं, क्या है हमारे दिल में क्या है। कुछ लोग होते हैं जो मान लीजिए कोई बड़ा टारगेट लिए हैं तो वो लोगों को शेयर नहीं करते हैं। वो इस बात में भरोसा रखते हैं कि जिस दिन मैं उसको अचीव करूंगा उसी दिन मैं सार्वजनिक भी करूंगा कि मैंने क्या सोचा था, मैंने क्या पाने की लक्ष्य की थी। कुछ लोग हैं जो थोड़ा सा सोचते हैं और बता भी देते हैं, तो लोगों की अपनी अपनी कैटेगरी होती है। लेकिन वो लड़का जो है ये बताने के पक्ष में नहीं था। लेकिन सेठ के जिद करने पर उसने वह संदूक खोल दी। सेठ ने जब उस संदूक को देखा तो उस संदूक में एक जोड़ी मैला कुचला कपड़ा रखा हुआ था और कुछ नहीं था। मैला कुचला वही कपड़ा था जो कपड़ा पहन करके वह सेठ जी के पास आया था और झाड़ू से मतलब सफाई का काम करता था। सेठ जी ने कहा तो इसको डेली देखने का क्या मतलब होता है? तो उस लड़के ने कहा कि सेठ आप तो बहुत बड़े सेठ हैं, आपको ये बात समझ में नहीं आएगी कि हमारे लिए ये कपड़ा क्या है। बोला क्या है? बोला हम बहुत नीचे तबके से शुरू किया है, हमने ज़िंदगी की शुरुआत की है और वह इसी कपड़े से शुरुआत की है।
आपके लिए मुनीम का पद बहुत छोटा है, लेकिन हमारे लिए हमने जो तरक्की की, पहले मैं झाड़ू करता था, फिर मैंने चिट्ठी लिखना शुरू किया, फिर मेरा ग्रोथ हुआ, हम मुनीम बन गए, हमारे लिए ये बहुत बड़ी बात है। और इसलिए हम अपने आप को एक सफलता के रूप में इस चीज़ को देखते हैं, सफल समझते हैं कि हमने जीवन में कुछ अच्छा काम किया है। और इस इस जो संदूक में जो कपड़ा है, इसको देख करके हम यह समझते हैं कि हमारी जो वास्तविक रूप है मेरा, वह यही है। यह हमने बाद में इम्प्रूव होगा, इम्प्रूवमेंट हुआ हमें और हम इस जगह पर आए, तो यह इसलिए करते हैं कि मन में कोई गुमान नहीं हो जाए कल हमको। ऐसा गुमान ना हो जाए कि हम मुनीम हैं, हम सेठ के सबसे करीबी लोग हैं और करीबी व्यक्ति में से एक हैं, हमारी इज्जत भी समाज करती है, इस चीज़ का गुमान हमको नहीं आए। इसलिए ये दो जोड़ी कपड़ा जो संदूक में रखे हैं, इसको जब हम मुनीम के काम पर जाते हैं तो जाते समय भी एक बार देखते हैं और जब हम आते हैं तो आते समय भी एक बार देखते हैं, ताकि मन में कोई घमंड, कोई गुमान नहीं हो और जो जो हमारा वास्तविक लेवल है वह हमको पता चलते रहे और हम उससे रूबरू होकर के उसी तल पर रहें, ना ऊपर जाएं ना नीचे आएं। सेठ जब उस लड़के की बात को सुना, सेठ की आंखें भर गई, उन्होंने उसको गले से लगा लिया और कहा कि जो लड़का मतलब जो अपना देखो ज़िंदगी में ग्रोथ होना और ना होना ये बात तो होती रहती है, लेकिन अपने उस दिन को नहीं भूलना जो हमारा वास्तविकता है, जो हमारी वास्तविक जहाँ से हमने स्टार्ट की थी, उस चीज़ को जब लोग याद रखता है तो कभी भी उसमें कोई घमंडपन या कोई बुरी आदतें उसमें नहीं आती, क्योंकि उसको अपना ओरिजिनल जो अपना वास्तविकता है उसका उसको पहचान याद रहता है, उसको उसकी अपनी जो है लेवल पता होती है। तो सेठ भी बहुत खुश हुआ और उन्होंने उसको गले से लगा लिया और कहा कि आज तक तो हम तुमको साधारण समझते थे, लेकिन आज से तुम मेरे बहुत ही हितैषी हो और बहुत प्रिय, जो मेरा जितना भी वर्कर है उसमें सबसे प्रिय हो। बाद में जिन लोगों ने चुगलू चुगली की थी <laughs> उनके पास सेठ गए और उनको उनको सेठ के कोप का भाजन बनना पड़ा, बहुत ही भला बुरा कहा और कुछ को जो है जिसने शिकायत की थी उसको उसके पद से भी निकाल दिया गया, वहाँ से भी निकाल दिया गया। कहा गया कि जो लोग दूसरे की सिर्फ आलोचना करते हैं वह अपने आप में इम्प्रूवमेंट नहीं देख पाता है कि उसका अपना क्या हुआ, क्योंकि वो दूसरे को देखने में व्यस्त रहता है। इसलिए इस कहानी से, इस कहानी का मैसेज साफ है, आप अपना इंप्रूवमेंट देखिए और जो सब समाज में सफल हो रहा है या जो कहीं लोग सफल हो रहा है तो उनसे कुछ सीखिए। वह जो है सफलता सीखने के लिए है, ना कि उसको पकड़ करके नीचे खींचने के लिए है। ये मूर्खता की काम है। इसमें क्या होगी, आपकी ग्रोथ कुछ नहीं होगी। आप दूसरे की ग्रोथ को रोकना चाह रहे हैं, इसका मतलब है कि आप पहले से डल हो चुके हैं, आपका अपना लाइफ में कोई उद्देश्य नहीं रहा, अपना कोई भी आपका कुछ रहा ही नहीं, क्योंकि आपने बस सारा कॉन्सेंट्रेशन दूसरे पर रख दिया है, अपनी सारी एकाग्रता दूसरे के ध्यान काम पर रख दी, जबकि वो एकाग्रता आप अपने लिए रखते तो आप और भी ऊंचे उठ सकते थे और भी कहीं ना कहीं जा सकते थे। तो अपनी उड़ान बनाइए, अपनी, अपनी पहचान बनाइए, जो है उसको उससे सीखिए, लेकिन उसको पीछे मत खींचिए। तो कहानी कैसी लगी बताइएगा कमेंट बॉक्स में। धन्यवाद, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद।